नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने चैनल मरीनिस्ट में दोस्तों अक्सर क्या होता है कि हम लोग जब कोई शेयर बाई करते हैं तो उसका जो डिविडेंड एनाउंस होता है तो इसकी आपको पता होगी कई तरीकी कि डेट्स होती है इसे रिकॉर्ड डेट हो गया, एक्स डेट हो गया, डिविडेंड पे आउट डेट हो गया तो यह सारी डेट्स होती हैं के बारे में आपनों को पहले से पता होगा लेकिन डिविडेंड आपका आपके एकाउंट में का बाता है इसके बारे में हमें जानकारी नहीं मिल पाती है जैसे मैंने भी टिकट टेप भी चेक किया वहाँ पे भी जैसे भी कल के तारीख में TCS ने 7 रुपर का डिविडेंट एनाउंस किया है तो ये नहीं दिख पाता है कि हमारे जो भी linked account है हमारा उसके अंदर किस तारीख को डिविडेंट आएगा तो इसके लिए ही आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि आप आसानी से किस तरीखे से चेक कर सकते हैं हो सकता है काफी और भी तरीखे हैं लेकिन जो तरीखा मुझे आसान लगता है मैं उसका इस्तमाल करता हूँ वही आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेर करने वाला हूँ तो सबसे पहले इसके लिए आपको क्या करना होगा आपको ट्रेडिंग व्यू जो एप है इसका कुछ इस तरीखे का लोगो होता है यह आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा इसको आपको इंस्टॉल कर लेना होगा अपने मॉबाइल में यह देखे यह स्पेलिंग है और यह एप है इसको इंस्टॉल कर लीजेगा इंस्टॉल करने के बाद में आप अपना जो जीमेल है Google का और password है ये डाल करके sign up करके login कर लिजएगा मैंने already login कर रखा है तो हम इसको simply open कर लेते हैं चल ये ये open हो रहा है चल ये open हो गया और जो list है ये मैंने इसमें upload की है आप भी यहाँ पर जो watch list है यहाँ से जा करके आप लोग stock वगेरा add कर सकते हैं तो अब जैसे कि माल लिए आपको किसी stock का check करना है कि उसका dividend कब आने वाला है कब आपके account में आ जाएगा या dividend payout date क्या है तो उसके लिए simply जो ये plus का निशान बना हुआ है यहाँ पर इसको मैं back करता हूँ यह आपको दिख रहा होगा यहाँ आ जाओ तो यह plus का जो निशान बना हुआ है इसके उपर आपको click करना है दाए नियोग ठीक है चलिए इसको पर हमने click कर दिया अब जैसे जिसके बारे मुझे पता है उस stock को पहले सर्च करते हैं जैसे यहाँ पर BPCL इसको हम सर्च करेंगे BPCL ठीक है और जो पहला option है इसको हम चूज कर लेते हैं BPCL भारत petrol corporation चलिए अब यह सबसे नीचे आ गया है आपको यहाँ दिख रहा होगा यह आ गया है अब इसके उपर हम click करेंगे चलिए इसके उपर हमने click कर दिया अब आपको क्या करना है जहां पर यह D लिखा है D मतलब dividend इसके उपर आपको click कर देना है चलिए इसके उपर हमने click कर दिया और जैसे ही आप click करेंगे सारा खेल आपके सामने open हो जाएगा और यहाँ पर आपको payment date मिल जाएगी 27 October 2021 का अगर आपके पास में BPCL का share है तो आपके bank account में morning में ही नहीं आ जाता है यह मैं सोची लेगा जैसे ही अगला दिन हुआ आ जाएगा time लगता है और अलग-अलग accounts में अलग-अलग समय पर आता है किसी में जल्दी आता है किसी में देर माता है दो पहर के बात तक अमोमन आ जाता है अगर मैसा जाएद तो ठीक है नहीं तो आप login करके भी अपने net banking की थूरू अपना bank चेक कर सकते हैं उसमें आपको show करने लगेगा यहाँ से आपको gross कितना इन ठीक है इसको पर click किया और click करने के बाद में यह हो गया और यहाँ पर जो यह लिखा हुआ है इसके उपर click करते हैं चलिए इसको पर click किया तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे जो TCS का इन्होंने कल 7 रुपे का annonce किया है नो तारिक को को और कितना है ती नौंबर 2021 को यह पैसा आपके link account में आ जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से जान सकते है ट्रेडिंग व्यू एप के द्वारा कि आपका जो भी holding है जो भी shares है उसका dividend किस तारिक को आपके खाते में आ जाएगा तो यह बस से एक छोटी सी चैनकारी थी इस वीडियो के माधिन से जो कि मैंने आप लोंग जाथ शेयर किये है नेस्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार